सब्सक्राइब करें मेरे चैनल Drawing Study को और बेल के आइकन को दबा दें, साथ ही ऑल पर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले।
छठी कक्षा में आज हम पढ़ेंगे प्रश्न नंबर 22। ए बी रेखा पर प्रकार द्वारा बिंदु ए पर 22.5 डिग्री का कोण बनाओ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये बी रेखा लेंगे जो इन्होंने कही है इस तरह से। इस पॉइंट का नाम हम दे देंगे ए, इसका नाम हम दे देंगे बी। अब हमने क्या करना है, जैसे आपने कल 45 का कोण बनाया था, इसी तरह से आज हम सबसे पहले 90 का, फिर 45 का, फिर उसका आधा हम 22 का करेंगे। सबसे पहले हमने यहाँ पे एक 90 डिग्री का कोण बनाना है। 22 का कोण बनाने के लिए जिस चाप जहां से लग रही है इसका नाम हम दे देंगे P, और P point पर प्रकार करके हम एक चाप आगे लगा देंगे, इसका नाम हम दे देंगे S। S point पर प्रकार रखेंगे और एक चाप आगे लगा देंगे, इसका नाम हम दे देंगे F। तो हमने क्या करना है, S पर प्रकार करके एक चाप ऊपर को इस तरह लगा देनी है डॉटेड, और F point पर प्रकार करके दूसरी चाप हमने लगानी है। जैसे मैंने आपको कल बताया था, ये आपका 90 डिग्री का कोण बन गया है। ये लाइन हम डॉटेड लगाएंगे, हम डार्क लाइन आंसर रेखा को लगाते हैं और आंसर रेखा हमारी अभी नहीं बनी है। अब जहां पे ये रेखा कट रही है यहाँ पे चाप के साथ, इसका नाम हम दे देंगे N। अब हमने क्या करना है, जैसे कल हमने किया था, हमने P पर प्रकार करके N जितनी प्रकार खोलनी है, जितना आपका N है या देख सकते हैं, और N से हमने आगे चाप लगा देनी है इस तरह से। अब हमने N point पर प्रकार रखनी है और P जितनी प्रकार खोल के या जितनी प्रकार हमारी पहले से ही है खुली है, इस तरह से हम चाप लगा देंगे। जहां पे दोनों चापें आपस में कटेगी, इस पॉइंट पे हम जो है वो एक रेखा लगा देंगे, डॉटेड लाइन। ये हमारा बना 45 डिग्री का कोण।
ये आप देख सकते हैं जहां पे ये रेखा है, इस रेखा का हम नाम दे देंगे ई, इस रेखा का हम नाम दे देंगे डी। और जहां पे ये रेखा यहाँ कट रही है, यहाँ पे ये नाम हम दे देंगे आर। इस पॉइंट का नाम हमने आर दे दिया। अब हमने क्या करना है, जो ये आपने चाप आगे लगा रखी है यहाँ से पी से इतनी चाप हम और थोड़ी आगे लगा देंगे और आर पॉइंट पर प्रकार रखेंगे इस तरह से, और इस चाप को हम काट देंगे इस तरह से। यहाँ पे ये आप देख सकते हैं। और ये जो हमारा कोण यहाँ पे बनेगा, ये हमारा कोण बनेगा 22.5 डिग्री का। इस चाप जहाँ ये पॉइंट आ रहा, इन दोनों चापों के नाम को हम दे देंगे के, और के से हम ए तक डार्क लाइन लगाएंगे यहाँ पे इस तरह से। ऐसे मैं दूसरी पेंसिल से डार्क लाइन लगा देता हूँ। ये पेंसिल मोटी है, आप देख सकते हैं HB की पेंसिल है और इसका खत हमेशा मोटा होता है। तो ये पेंसिल है, ये देखिए उत्तर की रेखा है, ये हमारा बन गया है 22.5 डिग्री का कोण। इस रेखा का नाम हम दे देंगे सी। अगला हमारा है प्रश्न नंबर 23, AB रेखा पर बिंदु ए से प्रकार द्वारा 67.5 डिग्री का कोण बनाओ। हमने क्या करना है, सबसे पहले हम AB रेखा ले लेंगे। ये हमारा है 67 1/2, 67 डिग्री का कोण है। तो ये ए और बी पॉइंट, ये पॉइंट का नाम है। यहाँ पे हमने जैसे हमने पहले बनाया था 90 डिग्री का कोण बनाएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे का नाम हम दे देंगे P, एक चाप हम यहाँ लगा देंगे, एक चाप आगे लगा देंगे, इसी चाप को आगे बढ़ा देंगे और इसको ऐसे काट देंगे। यहाँ से 45 डिग्री का कोण बनाना है फिर से। तो हमने यहाँ इतनी प्रकार खोलनी है, इसका नाम हम दे देते हैं L। ये हमने L नाम दे दिया है। यहाँ हम नाम दे देंगे K, इस लाइन का नाम हम दे देंगे F। तो हमने क्या करना है, 45 का कोण हम दोबारा से बनाएंगे, तो P से L जितनी प्रकार खोल के हम चाप लगा देंगे आगे।
और फिर L पर प्रकार करके P जितनी प्रकार खोल के हम इधर को चाप लगा देंगे। और हमने क्या करना है, इसको डॉटेड मिला देना। यहाँ हम नाम दे देंगे इसका E, और हमने E और A को डॉटेड मिला देना है इस तरह से। अब हमने क्या करना है, जो आपका ये 45 डिग्री वाले का कोण का ये पॉइंट आया है, इस पॉइंट का नाम है R। अब आपने क्या करना है, R और L का आधा कर देना है, मतलब एक प्रकार आपने रखनी है R पर, ऊपर चाप लगा दो और अच्छे से लगानी है चाप यहाँ पे, और फिर आपने L point पर प्रकार रखना है और ये चाप को आगे बढ़ा देना इस तरह से। जहाँ पे ये चापें आपस में कट रही है, इस पॉइंट का नाम हम दे देंगे N। ये जो आपका पॉइंट है इसका पॉइंट का नाम है N। N से हम A को मिला देंगे और ये हमारी आंसर रेखा है। ये आपका जो कोण बन रहा है वो 67.5 डिग्री का कोण आपका बन रहा है। ये डार्क लाइन से मैं इसको दर्शा रहा हूं, ये है 67 1/2 डिग्री। ये आपका है प्रश्न नंबर 23। और आज हमारा SA1 तक का सिलेबस ये पूरा हो गया। FA1 का मैंने पहले करवाया था, फिर आपको FA2 का ये मैं करवा रहा था। अब 1 से लेकर के 23 तक जितने भी ज्योमेट्रिकल के प्रश्न हैं ये सारे आपके SA1 में आपके आने हैं और SA1 का सिलेबस Geometrical Drawing का आज हमारा पूरा हो गया।